Samsung M31 screen rotate Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में Screen Rotate कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके जो स्क्रीन है आप उसको रोटेट करके यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। जो सेटिंग है दोस्तों मैं आपको वो शो करके बताऊंगा कैसे आप Screen Rotate को इनेबल कर सकते हैं। तो इनेबल करने के बाद ही दोस्तों आपका जो स्क्रीन है वो रोटेट होगा, ठीक है। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, सेटिंग ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा डिस्प्ले का ऑप्शन। तो यहाँ पे चेक करते ऑप्शन होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे दोस्तों कोई ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है तो हम ओपन करेंगे अपना स्टेटस बार, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा पोर्ट्रेट मोड। तो ये आप देख सकते हैं ऑटो रोटेट सेटिंग। तो यहाँ पे दोस्तों आप जाके सिंपली ऑटो रोटेट को ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है दोस्तों आपको यहाँ पे भी मिल जाना चाहिए। तो मैं एक बार सर्च कर लेता हूँ ऑटो रोटेट। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने टाइप कर दिया है। नेक्स्ट पे दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि आ, सेटिंग है कहाँ पर, ठीक है। कई बार दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, अपडेट के बाद सेटिंग वगैरह भी चेंज हो जाती है, तो एक बार हमें चेक करना होता है। तो यहाँ पे ऑटो रोटेट मैंने टाइप कर दिया है, अभी चेक करके देखते हैं। तो दोस्तों थोड़ा सा सर्च करने के बाद हमें मिला है होम स्क्रीन के ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों रोटेट टू लैंडस्केप मोड का ऑप्शन है, तो आप इसको यहाँ से इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। लैंडस्केप यानी दोस्तों आपका जो मोबाइल है वो रोटेट हो जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि दोस्तों ये जो है सिर्फ सेटिंग है, ठीक है। मान लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे कोई गैलरी वगैरह कोई ऐप वगैरह ओपन कर रहा है तो उसका जो है दोस्तों यहाँ पर रोटेशन हो जाएगा, लेकिन दोस्तों गैलरी पे ये चीज़ काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो एक बार देखते हैं यहाँ पर, तो पोर्ट्रेट मोड इसको मैंने इनेबल कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसको इनेबल करने के बाद हमारा जो ऑटो रोटेट है वो काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से दोस्तों आपका जो रोटेट है वो काम करेगा। आपके होम स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। होम स्क्रीन भी आपका रोटेट कर जाएगा बिल्कुल आसानी से। तो इस तरीके से आप अपने होम स्क्रीन को भी ऑटो रोटेट मोड पे यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आपको सेटिंग सजेस्ट करूँगा, आप जो है सिंपली स्टेटस बार को स्वाइप डाउन करें, टैप एंड होल्ड कीजिए अपने ऑटो रोटेट सेटिंग पर और इस बटन को इनेबल कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे ही इनेबल करेगा आपका ऑटो रोटेट जो है इनेबल हो जाएगा, जैसे ही बंद करेगा आपका ये सेटिंग बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ऑटो रोटेट सेटिंग कर सकते हैं और अपनी स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. हाँ।